एश्वर्या एक बार फिर करने जा रही है ऐसा काम जिसे देखकर भरत उठेंगे अमिताब और अभिशेक होगी लड़ाई करीब साल भर पहले एश्वर्या के घर में जिस चीज को लेकर टेशन हो गई थी अब एश्वर्या दुबारा वही करने जा रही है जी हाँ साल भर पहले रणबीर कपूर और एश्वर्या की फिल्म आई थी अदिल है मुश्किल इस फिल्म में एश्वर्या ने काफी बोल्ड वर्क किया था रणबीर के साथ वो इस फिल्म में किस इंग सीन करती हुई नजर आई थी इस सीन को लेकर अमिताब और अभिशेक नाराज हो गए और दुबारा रणबीर के साथ काम ना करने की चेतावनी भी दी थी लेकिन अब करियर के चलते एश्वर्या रणबीर के साथ एक और फिल्म करने जा रही है खबर है कि इस फिल्म को करन जोहर बनाने जा रही है दिसंबर तक ये फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी वहीं एश्वर्या राय बच्चन की अपकमिंग फिल्म फरने खा लंबे समय से चर्चा में है एश्वर्या के फैंस को इस फिल्म का बेसबरी से इंतजार है अब फैंस का ये इंतजार जल्द ही खत्म हो सकता है गौर तलब है कि फिल्म का प्रोडियक्शन से जुड़ा काम खत्म नहीं हो रहा था जिसके कारण इसकी रिलीज डेट को आगे बढ़ाय जा रहा था लेकिन अब एश्वर्या राय बच्चन फिल्म फन्ने खा में अपनी जलक दिखाने को तयार है जी हा मीडिया में चल रही खबरों की माने तो फन्ने खा का पहला टीजर या फिर ट्रेलर अनबीर कपूर की बहुचर्चित फिल्म संजु के साथ सिनेमा घरों में दिखाया जा सकता है फिल्म संजु इसी महीने 29 जून को रिलीज होनी है यह बात जानने के बाड़ एश्वर या राय बच्चन के फैंस के बीच फिल्म में उनकी पहली जलक देखने को लिए एक साइट में बढ़ गई है सूत्रों की माने तो फन्ने खां की पूरी टीम इन दिनों फिल्म के ट्रेलर और टीजर पर जम कर काम कर रही ताकि संजु के साथ दिखाया जा सके फन्ने खां से जुड़े प्रोड्यूसर्स का मानना है कि संजु के साथ फन्ने खां का ट्रेलर दिखाने का मुख्य उद्देशिव ज्यादा से ज्यादा लोगों को फिल्म के बारे में पता चल सके गौर तलब है कि संजू का काफी से ने प्रेमी बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं आपको बता दें कि फन्निका में एश्वर या राय बच्चन के आलावा राजकुमार राव और अनिल कपूर भी मुख्य भूमिका में नज़र आएंगे यह दच्च फिल्मे औरी बडीच फे मस्की रीमेक है इसका निर्देशन अतुल मांजरे करने किया है इस फिल्म में एश्वर या राय बचन और अनिल कपूर लगभग दो दशक बाद साथ देखेंगे इस से पहले वेग साल 2000 में हमारा दिल आपके पास है और 1999 की हिट फिल्म ताल में साथ नज़र आ चुके है फिल्म भरने खांती नगस्त को रिलीज होगी